दोस्तों, भारत द्वारा उनसठ चाइनीज एप्लीकेशन ban करने के बाद अगर आप अपना redmi device format कर रहे हो तो यहाँ पे आपका login नहीं हो पाएगा। और यहाँ पे आपको एक चीज़ बताया जाएगा, पासवर्ड, ईमेल सब कुछ सही होने के बाद, पूरा डिटेल भी सही होने के बाद यहाँ पे आप एक्सेस नहीं कर पाओगे अपने मोबाइल को। और यहाँ पे आपको एक ही चीज़ बताया जाएगा कि your device is locked. तो ऐसे स्थिति में दोस्तों क्या करना चाहिए, यहाँ पे आपको मैं पूरा डिटेल में सॉल्यूशन बताऊंगा। मेरा भी यहाँ पे यहाँ पे लॉक हो चुका था, लेकिन वीडियो यहाँ पे मैं बना नहीं पाया, लेकिन मैं समझा देता हूँ प्रोसेस क्या करना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपका डिवाइस जब भी यहाँ पे आप फॉर्मेट करोगे, जब से चाइनीज यहाँ पे ban किए गए हैं एप्लीकेशन, तब आप अपना डिवाइस में एक्सेस नहीं कर पाओगे, mi account को एक्सेस नहीं कर पाओगे। यहाँ पे अगर आप चाहो तो उसको लैपटॉप में यूज कर सकते हो, mi account open करके देख सकते हो वहाँ पे, या आपका ईज़िली login हो जाएगा, सेम ईमेल सेम पासवर्ड से login हो जाएगा। लेकिन एप्लीकेशन में यानी कि मोबाइल में जब आपका मोबाइल फॉर्मेट हो जाएगा या फिर फॉर्मेट करोगे और फिर उसमें login करने का एक्सेस करोगे, तब आपको यहाँ पे एक्सेस नहीं हो पाएगा और आपका डिवाइस पे बस एक ही चीज़ दिखाएगा, your device is locked. तो ऐसे स्थिति में दोस्तों पूरा का पूरा सॉल्यूशन मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ क्या करना है। दोस्तों यूट्यूब में आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे कि आपको वॉल्यूम डाउन बटन क्लिक करना है, पावर बटन एक साथ क्लिक करके ऐसे बूट करना है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं करना है। बूट तो आप भूल कर भी मत करना, नहीं तो जो भी आपका डिवाइस बचा हुआ है, हो सकता है कुछ आप यहाँ पे गलती कर दो तो यहाँ पे आपका डिवाइस पूरी की पूरी बर्बाद हो सकता है। तो इस सब के लिए बचने के लिए यहाँ पे आप एक ही चीज़ करना, जो मैं आपको बताऊंगा वो आप प्रोसेस फॉलो करना। तो दोस्तों यहाँ पे लोग क्या करते हैं कि एक दूसरा डिवाइस लेते हैं और उसको वहाँ पे वाईफाई एक्सेस दे देते हैं, और जहाँ पे आपको login करना रहता है, जिस डिवाइस को लॉक बताया जाता है वहाँ पे वाईफाई से कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे login करने की कोशिश करते हो, लेकिन आपका हो नहीं पाता है। लेकिन सेम चीज़ अगर आप यहाँ पे लैपटॉप पे ओपन कर लो तो यहाँ पे आप सेम ईमेल और सेम पासवर्ड से login कर पा रहे हो, लेकिन एप्लीकेशन में या फिर मोबाइल में नहीं login कर पाओगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे भारत सरकार ने ban कर दिया है पूरे का पूरे उनसठ चाइनीज एप्लीकेशन। तो दोस्तों इसका एक ही सॉल्यूशन है, और यहाँ पे कोई सा भी बूट नहीं करना है या ना ही आपको डिवाइस को पीछे से खोलना है, ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको बस सिंपल से ध्यान रखना है कि एक मोबाइल चाहिए होगा, तो मोबाइल को आपको डायरेक्ट कनेक्ट नहीं करना है दोस्तों। उससे पहले पहले आप तो मोबाइल फर्स्ट टाइम जब भी कनेक्ट करो आपको डायरेक्ट कनेक्ट करना ही नहीं, ये बात आप दिमाग से निकाल दो कि आपको कोई सा भी डिवाइस लेना है और डायरेक्ट आपको कनेक्ट करके यहाँ पे login करना है। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है, आपको यहाँ पे एक दूसरा डिवाइस लेना है। अगर आप कोई डिवाइस ले रहे हो और उसको यहाँ पे कनेक्ट कर चुके हैं तब आप उस पर लागू नहीं कर पाओगे ये प्रोसेस। आपको फिर से नया डिवाइस चाहिए होगा और नया डिवाइस के लिए हो सकता है दो तीन घर में मोबाइल हो या फिर नहीं हो, तो आप अपने दोस्त का मोबाइल से ये सब काम कर सकते हो। तो दोस्तों उस अपने मोबाइल में जो कि आपने कनेक्ट नहीं किया होगा, मतलब कि फॉर्मेट होने के बाद कनेक्ट नहीं किया होगा, मतलब उससे पहले किया होगा लेकिन फॉर्मेट होने के बाद आपने नहीं किया होगा, तो उस मोबाइल में आपको एक वी पी एन डाउनलोड करना है, एक एप्लीकेशन है। तो जो मैंने यहाँ पे वी पी एन यूज किया था वो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप उसको जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको वी पी एन डाउनलोड कर लेना है अपने दोस्त के मोबाइल में और वहाँ पे उसको वी पी एन को ऑन कर देना है। तो जैसे यहाँ पे कहीं से भी कनेक्ट हो जाएगा दूसरे लोकेशन से, मतलब आउट ऑफ India, यहाँ पे कोई सा भी रीजन आप सेलेक्ट करके वी पी एन को कनेक्ट कर देना। तो जैसे आपका वी पी एन कनेक्ट हो जाता है उसके बाद आप वहाँ से हॉटस्पॉट लेकर आप अपना जो भी redmi डिवाइस है उसको कनेक्ट करना। तो यहाँ पे पहला स्टेप यही है दोस्तों कि यहाँ पे मेन गलती क्या हो जाता है कि हम लोग जब भी कनेक्ट करते हैं तो होता है कि कनेक्ट हो जाता है और फिर हम लोग सोचते हैं कि यहाँ पे अगर login नहीं हो पा रहा है तो हम उसमें वी पी एन डाउनलोड कर लेते हैं। तो वी पी एन आपको कुछ ऐसे डिवाइस में डालना होगा जो कि आपका मोबाइल उसमें पहले कनेक्ट नहीं हुआ होगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप उस डिवाइस को पहले कनेक्ट कर लेते हो बिना वी पी एन के वी पी एन के तो यहाँ पे आपका I P address track कर लिया जाएगा। और जैसे I P address track हो जाएगा वहाँ पे आप अगर फिर से चाहोगे कि यहाँ पे वी पी एन डाउनलोड करके और फिर से कनेक्ट करके यहाँ पे आप login एक्सेस कर लो तो यहाँ पे नहीं हो पाएगा। इसलिए आपको आपको जब भी I P address access होने से पहले ही आपको वहाँ पे वी पी एन डाउनलोड करना है, यानी कि फर्स्ट कनेक्शन में ही आपको वी पी एन डाउनलोड करके ही कनेक्ट करना है, नहीं तो आपको फिर दूसरा डिवाइस यहाँ पे लाना पड़ेगा और दूसरे डिवाइस में पहले वी पी एन इंस्टॉल करना पड़ेगा। वी पी एन इंस्टॉल करने के बाद आपको कनेक्ट करना पड़ेगा जो भी आपका मोबाइल लॉक हुआ है, और उसके बाद आपको जो भी ईमेल और पासवर्ड है वो यहाँ पे mi का आप दे सकते हैं। तो वहाँ पे ऐसे पूरा प्रोसेस काम करता है। और जो आपने मोबाइल पहले कनेक्ट कर दिया था बिना वी पी एन से तो उसका I P address track हो चुका है। अब वहाँ से आप लोकेशन चेंज करो, कोई फ़ायदा नहीं होगा, एक्सेस नहीं कर पाओगे आप अपना phone. तो पूरा प्रोसेस आप समझ गए होंगे कि आपको नया डिवाइस लेना है और कनेक्ट करने से पहले ही आपको यहाँ पे वी पी एन डाउनलोड करके और डाउनलोड करने के बाद आपको पहले कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे वी पी एन के बाद ही कनेक्ट करना, तब यहाँ पे आप अपना login एक्सेस कर पाओगे और मोबाइल आपका फिर से एक्सेस हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो यह है पूरा प्रोसेस दोस्तों।
तो दोस्तों एक और काम कर सकते हैं आप कि अगर आपका मोबाइल नॉर्मल हो जाता है पहले की तरह, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि mi account से लॉग आउट कर लेना है, तब आपको ये प्रॉब्लम फिर से फेस नहीं करना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो आप यहाँ पे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।